Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
कामेसु मिच्छाचार वीरमणि सिक्खापदं समादियामि।
तो आपने ध्यान दिया होगा कि बाबा साहब मूछें नहीं रखते थे। और बुद्ध का फोटो अगर आप देख रहे हैं या बुद्ध के किसी tripitika साहित्य में कहीं ऐसा जिक्र नहीं है कि बुद्ध की मूछ या दाढ़ी थी या कितनी बड़ी थी। ये जो मूछ दाढ़ी का जिक्र हम आज कर रहे हैं, दरअसल हमें अपने नौजवान बच्चे बचाने हैं, क्योंकि हमारे जो बच्चे हैं वो मूछों में उलझ गए हैं। वो संविधान की बजाय मूछों में चले गए हैं और मूछों को महत्व देने लगे हैं संविधान की बजाय। वो बाबा साहब Ambedkar का फोटो ध्यान से नहीं देखते, वो बुद्ध का फोटो ध्यान से नहीं देखते। अगर आप बाकी महापुरुषों का फोटो देखेंगे तो पेरियार साहब की मूछ दाढ़ी बहुत बड़ी बड़ी हैं, ज्योतिबा फुले की मूछें हैं, साहू जी महाराज की मूछें हैं, और जो संत हैं, संतों के कुछ के दाढ़ी मूछ हैं, कुछ के नहीं हैं। इसका मतलब हमारे जो महापुरुष हैं वो मूछों में नहीं उलझे, जिसको रखनी है रखे, जिसको नहीं रखनी है ना रखे, ना दाढ़ी में उलझे। जो शेरनी होती है जंगल में उसके मूछें होती हैं, और जो शेर होता है उसके भी मूछें होती हैं। और शेर के एक चीज और भी होती है कि उसके पीछे, सर के पीछे बहुत और नीचे बाल बहुत ज्यादा होते हैं। ऐसा लगता है कितना खतरनाक जानवर है, यानी कि शेरनी से भी ज्यादा, दस गुना ज्यादा खतरनाक शेर है। और हकीकत यह है कि शेर कभी शिकार ही नहीं करता, शेरनी शिकार करती है। यानी जो शेरनी है शिकार कर रही है शेरनी, और खा रहा है शेर। ये और भी बड़ी मजेदार बात है। और अगर आप और पहले जाएंगे तो ये पाएंगे कि प्रकृति के अंदर जो बंदर या बनमानुस रहे हैं उनके शरीर पे अभी भी बहुत सारे बाल हैं, और जो पहाड़ी जितने जानवर हैं उनकी तो हम बालों की ऊन को पहनते भी हैं, यानी कि उनके तो बकरी है या भेड़ है या जो वहां का दुधारू जानवर है, उन सबके बहुत ज्यादा बाल होते हैं। अगर बाल ना हो तो वो ठंड में मर जाएंगे, कोई भी जानवर वहां का है। और उनकी बालों की खाल की हम टोपी, जैकेट, उनकी ऊन, कोट, स्वेटर सारे पहनते हैं और कहते हैं बड़े गर्म हैं और बड़े मजे से पहनते हैं, यानी कि बाल उनका शरीर में रक्षा करते हैं।
अब मनुष्य ने जैसे जैसे प्रगति की वैसे वैसे बालों की आवश्यकता कहीं हुई कहीं नहीं। मगर जब मनुष्य मनुष्य से लड़ता था, जमीन के लिए, जायदाद के लिए, औरतों के लिए, पैसों के लिए, बच्चों के लिए, आधिपत्य के लिए, पेड़ पौधों के लिए, जानवरों के मांस के लिए, खाल के लिए, या जो भी वस्तुएं जीवन के उपयोगी थी, तो लड़ने में एक साइकोलॉजी काम करती है कि सामने वाला अगर देखने में खूंखार हो और उसका चेहरा बहुत बड़ा हो, तो जो जिस पर वो हमला करता है और जो हमले को बर्दाश्त करता है, झेलता है या अच्छी तरह से उसको उपयोग में लेता है, वो उसके खूंखार चेहरे को, उसके दाढ़ी वाले मूंछ वाले चेहरे को देख के डर जाता है। और अगर वो जोर से चिल्लाए, बहुत जोर से चिल्लाए, तो वो और ज्यादा डर जाता है। चिल्लाने की जो टेक्निक है वो हमारे जो भिक्षु हैं उन्होंने भी इसको विकसित किया, जिसमें कुंग फू और ताइपे जो आता है वो सारा सारा इसके अंदर आता है। तो ये जब आदमी युद्ध क्षेत्र में जाता था, लड़ता था, तो मनोवैज्ञानिक रूप से बड़ी बड़ी मूछें और बड़ी बड़ी दाढ़ी और बड़े बड़े बाल और बड़े बड़े पगड़ियां, पगड़ियां तो सर पे तलवार और डंडे का बार बचाने के लिए भी काम आती हैं, वो चीजें विकसित हुई। अब उन चीजों की इतनी आवश्यकता रही नहीं, क्योंकि अब बंदूक से गोली चलती है तो सामने खूंखार आदमी को चिल्लाने की और डराने की जरूरत है नहीं। तो आप ध्यान देखेंगे कि दुनिया के जितने बड़े से बड़े पावरफुल लोग हैं, अब वो अपनी सुविधा के अनुसार अपनी दाढ़ी मूछ रखते हैं, रखें या ना रखें, वो अपना देखते हैं कि उनका लुक कैसा लग रहा है, उनको क्या पसंद है, ये उनकी निजी पसंद है। अब ये सामरिक यानी कि युद्ध की पसंद नहीं है, अब ये डराने धमकाने की पसंद नहीं है। अगर आप आजकल के युद्ध को देखेंगे तो जो रूस के राष्ट्रपति हैं पुतिन हैं, वो मूछ नहीं रखते, और अमेरिका के राष्ट्रपति भी मूछ नहीं रखते, और अधिकतर जो यूरोप के लोग हैं उन्होंने मूछें रखना, दाढ़ी रखना बंद कर दिया है। और भारत में भी जो अधिकतर पावरफुल या जो अच्छे पैसे वाले लोग हैं वो मूछ दाढ़ी नहीं रखते। तो इसलिए मूछ दाढ़ी को मान से, सम्मान से या ताकत से जोड़ना, ये कौन जोड़ रहा है और कौन हमें उलझा रहा है, इसको बिना जाने हमारे जो बच्चे हैं वो इसमें उलझ रहे हैं। कोई हमारा बच्चा मूछों ऊपर करके फोटो खिंचवाता है और उसका फोटो देख के कोई उकसा जाता है और वहां घात और प्रतिघात होता है और उसमें हमारी समाज के सारे युवाओं की एनर्जी जाती है। हमारे युवा अपने पढ़ाई का, लिखाई का, बेरोजगार तो सारे हैं ही, सारा काम छोड़ के और मूछों की लड़ाई में शामिल होने के लिए चले जाते हैं।
अगर मूछों की लड़ाई से कुछ हमें मिलता तो बाबा साहब Ambedkar बहुत बड़ी बड़ी मूछें रख सकते थे, बुद्ध भी रख सकते थे और जितने ये लोग पावरफुल देशों के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री हैं, ये भी रख सकते थे। मूछों का होना या ना ना होना, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क इससे पड़ता है कि आज के समय में जो सभ्य समाज है, उस सभ्य समाज में बाबा साहब Ambedkar या बुद्ध की तरह आप क्रांति कैसे करते हैं? आप कैसे अधिकार लेके आते हैं और कैसे अधिकार को बचाते हैं? मूछों की बजाय अगर संविधान पकड़ के लड़ा जाए और संवैधानिक तरीके से लड़ा जाए तो ज़्यादा फ़ायदे होते हैं, मूछों से कोई फ़ायदा नहीं होता। मूछों की लड़ाई जिन्होंने भी लड़ी आज तक, ये उदाहरण है, ना उनकी मूछें रही और ना मूछों लड़ने वाले लोग रहे। एक उदाहरण ऐसा नहीं है जबकि मूछें ऊपर करके या नीची करके कोई बंदा कहीं कोई लड़ाई जीत ले या कोई कामयाबी ले आए। इसको उलझाया जाता है हमारे लोग ताकि इसमें अपनी एनर्जी चली जाए। बहुत चालाक लोग होते हैं जो ये सब चीज़ें पैदा करते हैं। बाल किसी के काट दिए तो बालों की लड़ाई होगी, मेरे बाल काट दिए। तमिलनाडु के अंदर चोटी काट देते हैं तो चोटी काट देते हैं तो मगर वो लोग लड़ते नहीं है। एक बार अभी तमिलनाडु के अंदर कुछ लोगों की चोटी काट दी, चोटी रखने वालों की। आपने देखा होगा दोबारा वहाँ कोई बात हुई नहीं, काट दी तो काट दी, कोई लड़ा नहीं, कोई वहाँ दंगा नहीं हुआ, कोई फसाद नहीं हुआ। मगर यहाँ दंगे फसाद यहाँ प्रचारित किया जाता है कि ऐसा हो गया और वैसा हो गया, ताकि हमारे युवा अपने सारे काम धाम छोड़ के और उनके माँ बाप उनकी चिंता में सारे काम धाम छोड़ के लगे रहें कि युवा कहाँ जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं। कोई कह सकता है अगर कहीं हमारा मूछों पे कोई व्यक्ति मारा गया है तो क्या हमें एजिटेशन नहीं करना चाहिए? क्या हमको प्रदर्शन नहीं करना चाहिए? क्या हमको दुख में शामिल नहीं होना चाहिए? कितनी बार बताया है भाई, लाश पे लाश गिरवाए जा रहे हैं आप तो, लाश पे लाश गिर रही है और बहुत गिरेंगी, क्योंकि वैर का तो वैर अगर बढ़ाएँगे तो वैर बढ़ेगा, वैर से अवैर बढ़ाएँगे तो शांति होगी। बुद्ध का नियम है, पांचवा धम्मपद है कि वैर से वैर बढ़ता है, दुश्मनी से दुश्मनी बढ़ती है। आप दुश्मनी ना भी करें, कोई सामने वाला आपसे दुश्मनी करेगा, आप उसकी प्रतिक्रिया करेंगे तो दुश्मनी बढ़ेगी। और लोग यही चाहते हैं कि हम संवैधानिक बात छोड़ के और संविधान की इकट्ठा होने की बात छोड़ के और लड़ाइयों में लग जाएँ और झूठी और छदम लड़ाइयों में अपना पूरा ऊर्जा, एनर्जी, अपना सिस्टम सारा का सारा उसमें लगा दें ताकि हम लगातार हारते रहें। और वो इसमें कामयाब भी हैं और हमारे लड़कों को समझाने वाला कोई है नहीं, कोई समझाने वाला नहीं है इस समय लड़कों को, युवाओं को कि तुमको क्या करना चाहिए, क्या क्या नहीं। वो कुछ करना चाहते हैं पर उनको पता ही नहीं है कि क्या करना है। बाबा साहब को वो पढ़ते नहीं, बुद्ध को वो जानते नहीं, कबीर साहब को देखा नहीं, माँ बाप की सुनते नहीं। उनको लगता है कि गाली के बदले गाली देने से जीत होती है, गाली के गाली देने से हम बहुत बड़े योद्धा बन जाते हैं। मूछें ऊपर करने से या हाथ में डंडा लेने से या हाथ में बंदूक लेने से या हाथ में तलवार लेने से या ऐसी ऐसी बातें कहने से जिससे भड़काऊ भाषण बोलते हैं, इससे कामयाबी मिलती है।
बाबा साहब को पढ़ा होता तो बाबा साहब ने शांति प्रिय आंदोलन किए हैं और उस शांति प्रिय आंदोलन में हथियार उठाने के लिए या लोगों को बोलने के लिए या कड़वा बोलने के लिए या कोई उनकी ऐसी स्टेटमेंट नहीं है, उकसाने वाली कोई स्टेटमेंट उनकी है नहीं। उन्होंने जितने भी आंदोलन किए हैं वो प्रतीकात्मक हैं, लोगों को ये बताने के लिए है कि देखो आंदोलन का भी असर कितना पड़ता है कितना नहीं, और वो लोगों को संगठित करते हैं। उन्होंने कभी नहीं कहा कि आपको आंदोलित होना है, आंदोलन करना है, उग्र प्रदर्शन करना है। उन्होंने कहा है संघर्ष करना है, यानी संग रह के घर्षण करना है, संग रह के, संग रहना है। तो संघर्ष का मतलब है संघर्ष, यानी कि साथ साथ रहने से ऊर्जा पैदा करनी है, साथ रहना है, ये संघर्ष है। विरोध करना है, साथ रहकर करना है, संग रह के करना है, संग घर्षण करना है। ये बात उन्होंने कही। उन्होंने कब कहा कि आंदोलित होके आप उग्र आंदोलन करो और मार पिटाई पे आ जाओ या ऐसी छदम लड़ाई लड़ो। ये बाबा साहब के समय भी थी जब बाबा साहब ने कई किताबों में लिखा है कि कहाँ घी नहीं खाने देते थे, कहाँ गोटेदार साड़ी नहीं पहनने देते थे, कहाँ सिरहाने नहीं बैठने देते थे, कहाँ नया कपड़ा नहीं पहनने देते थे। ये सारी बातें उन्होंने लिखी अपनी किताबों में, पर एक बार भी उन्होंने ये नहीं कहा कि इसके बदले हमें ऐसा ही व्यवहार करना है। उन्होंने कहा है कि आपको ऑर्गेनाइज होना है, आपको इकट्ठा होना है। ये इकट्ठे होने वाली बात, बाबा साहब की बात उनको समझ में नहीं आती। एक बिना मूछ के बाबा साहब इतनी बड़ी क्रांति कर गए और आप मूछ मूछ खेल रहे हो और हमारे युवाओं को काम पे लगा दिया सबको, और हमारे युवा भी समझदार होते हुए भी उनको ये जानकारी नहीं है कि उनके जो बुद्ध हैं, उनके जो बाबा साहब हैं, कहाँ उनकी मूछ है। ये इसलिए है क्योंकि जब कोई लाश गिरती है, जब कोई बच्चा मरता है, तो मरने के बाद लोग पहुंचते हैं और वहां भीड़ इकट्ठी होती है, वहां आते हैं। तो मरने के बाद भी आप क्या करेंगे? हर तीन चार महीने में एक केस आप करा देते हैं। कुछ लोग उग्र होते हैं, कुछ उसमें भ्रमित हो जाते हैं, फिर वो कोई हरकत कर बैठते हैं। वो देखते हैं कि यहाँ हजार आदमी की युवाओं की भीड़ है, हजार आदमी युवा हमारे साथ है, वो जोश में नादानी में आके कोई ना कोई गलत हरकत कर, कर बैठते हैं, जहां उकसावा हो जाता है, फिर कोई घात प्रतिघात होता है, फिर कोई मारा जाता है और फिर वहां लोग पहुंच जाते हैं। भाई मरवाने का क्या आपने धंधा कर लिया है कि हमारे लोगों को मरवाएंगे? एक आगरा में मरा, एक फिर राजस्थान में मरा, फिर कहीं और मरा। आप ऐसा काम करो कि हमारे बच्चे मरे नहीं, आप उनको ऐसा इकट्ठा करो कि हमारे बच्चों को उकसावा ना आए, उनकी कोई लाश ना गिरे। एक एक बच्चा हमारा कीमती है। मरने के बाद वहां आप चले गए, आपने वहां सबको बुला लिया, मीडिया को बुला लिया, आपने वक्तव्य दे दिया, उससे हमारे बच्चों की सुरक्षा कहाँ हुई? उससे हमारे बच्चे कहाँ बचे? अगर हमारे बच्चे बचते तो एक के बाद एक के बाद एक के बाद वेमुला है, या जो रो, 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 रोहित वेमुला के साथ हुआ, फिर तड़वी के साथ हुआ, फिर आगरे में लड़का गया, फिर अब ये लड़का गया, तो ये रुक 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 जाना चाहिए था, स्टॉप हो जाना चाहिए था, लोगों में डर पैदा हो जाना चाहिए था, भय पैदा हो जाना चाहिए था कि इतने सारे एक, एक हजार आदमी, दस हजार आदमी एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं, दस हजार युवा इकट्ठे हो जाते हैं, तो अब हमको कुछ नहीं करना चाहिए क्योंकि ये सब इकट्ठे हैं, मगर सिलसिला तो रुक नहीं रहा है। इसका मतलब आपके इकट्ठे होने का प्रभाव उल्टा जा रहा है, क्योंकि घटनाएँ बढ़ रही हैं। और वहाँ बार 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 नेता जाते हैं अलग अलग जाते हैं और नेता इकट्ठे होकर नहीं जाते हैं। कितनी बार देखा गया है कि सब इकट्ठे होकर नहीं जाते, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद जाते हैं। और आप वहाँ जाके करते भी क्या है? परिवार को सांत्वना देना अच्छी बात है, परिवार को सांत्वना देना चाहिए, ढाढ़स बताना चाहिए। पर क्या किसी भी चीज़ में दस दिन के बाद में कहीं कोई न्याय मिला? क्या न्याय के मुहाने पे पहुँचे? क्या कोई ऐसा सिस्टम बनाया? दस हज़ार आदमी इकट्ठे हुए, हज़ार आदमी इकट्ठे हुए, हो हल्ला मचाया, फ़ोटो खिंचवाए, चले गए बस। उसके बाद क्या होता है? कोई देखने नहीं आता, कोई सुनने नहीं आता, कोई सिस्टम बनाया नहीं। युवाओं की एनर्जी किस काम में आ रही है? वीडियो बनाने में, लाइव टेलीकास्ट में, हो हल्ला मचाने में, और जो यूट्यूबर्स हैं उनको अपने लाइक और व्यूज़ बढ़ाने और चेहरा चमकाने में। फ़ायदा तो हुआ नहीं। जो लोग जितने भी प्रताड़ित होते हैं, अगर आप सच में उनकी प्रताड़ना के लिए काम करना चाहते हैं तो वो सिस्टम कहाँ है जिससे कि उनको जेल में और उनको फांसी के फंदे पे पहुँचाया जा सके। एक केस ऐसा नहीं है जहाँ जहाँ लोग जाते हैं और जहाँ जहाँ फ़ोटो खिंचवाते हैं और जहाँ जहाँ मरने के बाद में अपना पूरा का पूरा उसका फ़ायदा उठाते हैं उसकी मौत का, और उसके बाद में जो मरा है उसको न्याय मिला। एक केस ऐसा नहीं है जिसमें न्याय मिला। कोर्टों में आदमी जाने के लिए है भी नहीं, कोई नहीं जाता बाद में, सिर्फ़ इवेंट का कार्यक्रम है, लाश पे और मौत पे इवेंट है। इसलिए जब भी कोई इवेंट आए, जब भी कोई इस तरह का मौका आए, तो बच्चों को समझाना चाहिए कि बाबा साहब Ambedkar को देखो, बाबा साहब Ambedkar की जीवनी उनके हाथ में पकड़ाओ, बाबा साहब Ambedkar ने कैसे कैसे काम किया, कैसे कैसे नहीं किया, उनको समझाओ। और बाबा साहब Ambedkar को नहीं समझा सकते हो तो साहब Kanshiram को समझाओ। साहब Kanshiram जी का फ़ोटो देखो, क्या उनकी मूछें थी? उन्होंने इतना बड़ा काम किया। साहब Kanshiram का नाम लेते हो और उनके पद चिन्हों पर भी नहीं चलते हो। बेशक उन्होंने संघ नहीं बनाया, मगर बाकी पद चिन्ह तो उनके बहुत बढ़िया हैं। संघ आप बना लो भाई, आप इकट्ठे हो जाओ, कोई कौन मना करता है। पर जितने भी लोग हैं, कम से कम महापुरुषों को एक बार फ़ोटो ही ध्यान से देख लो, उनकी जीवनी ध्यान से देख लो और अपने बच्चों को बता दो। बच्चों को बताओ भैया, वरना बच्चे गुमराह हो जाएँगे, बच्चे चले जाएँगे। और अगर नौजवान पीढ़ी गुमराह हो जाती है तो आप बना लेना कितना भी संघ बड़ा, कर लेना सारे सबको इकट्ठे, आपकी धारा कहीं और चली जाएगी, क्योंकि हम सारा काम नौजवानों और बच्चों के लिए कर रहे हैं। जब हमारे बच्चे ही गुमराह हो जाएँगे, हमारे बच्चे ही इधर उधर हो जाएँगे और हमारे बच्चे संविधान पढ़ने की बजाय इन बातों में लगे रहेंगे, तो हम संघ बना के भी कौन सा लाभ उठाने वाले हैं? हम तो पचास के, साठ के, सत्तर के हैं, हम तो निकल लेंगे। और ये जो बीस और तीस के बच्चे आने वाले इनको संभालना है और इनको सही एजुकेशन नहीं मिली, सही बात नहीं बताई, सही आंदोलन या सही संघर्ष कैसे बाबा साहब ने सिखाया है, अगर ये बात नहीं बता पाए तो कैसे बात बनेगी? तो समण संघियों की ज़िम्मेदारी अब डबल है।
उनके अपने, उन्हें अपने बच्चों को बताना है, अपने पड़ोस के बच्चों को बताना है, सभी बच्चों को बताना है। तो बताएँगे कैसे? बताने के लिए उन्हें वीडियोस बनानी है, बताने के लिए उन्हें फ़ोन करना है, बताने के लिए उन्हें बार बार बताना है कि हमारा जो काम है वो संवैधानिक रूप से है। हमारा काम सड़कों पर इस तरह से एजिटेट करना नहीं है। इससे विरोधियों की एनर्जी पैदा होती है, विरोध की एनर्जी पैदा होती है, शैतान की एनर्जी पैदा होती है, शैतान का फ़ायदा होता है। जब भी विरोध की एनर्जी पैदा होगी, शैतान का फ़ायदा होगा, क्योंकि विरोध की एनर्जी आग की लपटों के समान होती है और आग शैतान का प्रतीक चिन्ह है। जितनी ज़्यादा ऊर्जा और गर्मी पैदा होगी, उतनी ज़्यादा शैतानों को लाभ होगा। और शैतान चाहते ये हैं कि हम उनकी आग में झुलस जाएँ और आग में लिपट जाएँ। इसको बचाना है भाई, इसको बहुत तेज़ी से बचाना है, वरना देर हो जाएगी, क्योंकि ये जो कारवां चल रहा है, इसको समझाने वाला दूर दूर तक कोई दिखाई नहीं दे रहा है। हर व्यक्ति इस आग में अपनी रोटियाँ सेक रहा है, अपनी चाय बना रहा है, अपना काम कर रहा है। वो किसी भी हालत में इस बात को समझाने के लिए तैयार नहीं है कि जो आंदोलन होता है, जो बाबा साहब ने किया, जो बुद्ध ने किया, वो बहुत साइलेंट और बहुत शांत और बहुत अच्छा है। इसमें देर हो सकती है, पर जुड़ जाएँगे तब तक की देर है। अगर जुड़ जाएँगे तो फिर इसकी गति बहुत तेज है, सबसे ज़्यादा तेज इसकी गति है, क्योंकि जुड़ते ही अपना काम शुरू कर देता है, जैसे कि लगातार हो रहा है। अभी हमारे जो सीनियर साथी हैं, समर संगी हैं, एक एक सिंह जी, वो कह रहे थे कि जुड़ने का काम बड़ा मुश्किल है, वो दस लोगों को नहीं जोड़ पाए। जुड़ने का काम मुश्किल नहीं है, हम तो पहले से ही जुड़े पड़े हैं, हर व्यक्ति समर संगी है। हमको किसी को खींच के ये, ये नहीं लाना कि तेरा नाम हम लिखवाते हैं, सिर्फ़ उसको बताना है भाई आप समर संगी हो, बस एक्टिव होना बाकी है। और कोई इस बात से इनकार नहीं कर सकता कि वो समर संगी नहीं है। और अगर समर संगी नहीं तो बता दे भाई क्या है, हम तो सुन के जाएँगे कि तू बता दे क्या है, हमारी पहचान क्या है, हमारा लास्ट नाम क्या है, तू बता दे। क्योंकि अगर समर संगी नहीं है तो कौन से संघ के हम हैं, किस संघ की हम पैदाइश हैं, कौन सा संघ हमारा था, तू बता दे हमको, अगर तेरे को पता हो। वो ढूंढते ढूंढते मर जाएगा, मगर लास्ट में उसको कहना पड़ेगा कि वो समर संगी ही है और आप भी समर संगी ही हैं, तो जुड़ा हुआ है, सिर्फ उसको एहसास करना है। लोग जो समझते हैं वो ये समझते हैं कि ये किसी संगठन में लेके जाएँगे वहां जोड़ेंगे, कोई गुट बना रहे हैं वहां जोड़ेंगे, कोई नई राजनीतिक पार्टी बना रहे हैं वहां जोड़ेंगे, कुछ धम्म का नया कुछ बना रहे हैं उसमें जोड़ेंगे, कुछ पैसों का लेन देन का कुछ आर्थिक बना रहे हैं वहां जोड़ेंगे। यही तो लोग करते आए हैं। इसलिए पहली नजर में ऐसा लगता है कि जुड़ने में दिक्कत है, पहला स्टेप थोड़ा सा मेहनती है। एक आदमी को एक से लेकर डेढ़ घंटे तक लगातार बोलकर समझाना पड़ता है किसी भी नए आदमी को कौन सा वो पहला बीज है जो ज़मीन में दब जाता है और ऊपर से मट्टी डाली जाती है, उसको चार पाँच दिन कुछ समय लगता है अंकुरित होने में, कच्चा होता है, आप उसका ध्यान रखेंगे, धीरे धीरे उसकी बाड़ लगाएँगे ताकि उसे कोई खाना जाए, तो धीरे धीरे वो पेड़ बन जाएगा, फिर वो और बीज पैदा करेगा और जगह वो पौधे आएँगे निकल के। ये प्रोसेस है। इसको जब शुरू से करते आ रहे थे तब तो इस कंसेप्ट को कोई पूछता भी नहीं था, <clears throat> इसका नाम भी नहीं ले लेता था, क्योंकि इस कंसेप्ट में कुछ मिलता नहीं है, नेतागिरी इसके अंदर है नहीं। अभी भी बहुत सारे लोग यहाँ दो सौ सत्तावन लोग हैं, उनमें कुछ नए लोग होंगे, वो ये जानना चाहते होंगे कि समण संघ आखिर करेगा क्या। ये एक जिज्ञासा है मनुष्य की जो बार बार पूछता है, और इसलिए इस जिज्ञासा को बार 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 शांत करना पड़ता है कि भाई जुड़ना ही उद्देश्य है। लोगों को समझ में नहीं आता कि जुड़ना भी कोई काम है, जुड़ना भी उद्देश्य है। भाई जुड़ना ही उद्देश्य है और सब लोग इसी काम को कर रहे हैं भाई, पर वो इस काम को कर रहे हैं आपको एक लॉलीपॉप देकर, आपको एक चुंगम खिलाकर, आपको एक मिठाई खिलाकर। वो मिठाई खिलाते हैं आपको, राजनीति में एमएलए एमपी बनेंगे, जुड़ जाओ। धम्म के अंदर पूरे भारत में प्रबुद्ध भारत बनेगा तो सब सुख शांति हो जाएगी, जुड़ जाओ। या कहेंगे इससे बड़ा पैसा आने वाला है तो जुड़ जाओ। या कहेंगे सरकारी नौकर सरकारी कर्मचारी जुड़ जाओ तो सरकारी नौकर बनेंगे तो जुड़ जाओ। या वो कहेंगे सामाजिक एकता आएगी तो सामाजिक हमारे फायदे होंगे तो जुड़ जाओ। ऐसे फायदे के वो दिखा दिखाकर आपको जोड़ने के लिए बोलते हैं। <coughs> इसलिए हर व्यक्ति ये पूछना चाहता है आप किसने जोड़ रहे हो, राजनीति के लिए, धर्म के लिए, पैसे के फायदे के लिए, नौकरी के लिए या सामाजिक काम के लिए, किसके लिए जोड़ रहे हो? उसकी जिज्ञासा होती है, चाहे वो कुछ जुड़े या ना जुड़े, मगर जिज्ञासा होती है, उसे जानकारी रहे। We the people समण संघ वाले इसलिए। और जैसे ही आप उसे कोई नाम बताओगे, वो कहेगा अरे ऐसे तो बहुत सारे संगठन हैं, ऐसे तो बहुत सारे लोग काम करें, तुम ही कौन सा नया कर लोगे। इसलिए वो उद्देश्य जो पूछता है, और जब आप ये कहते हो कि भाई जुड़ना ही एक काम है और जब हम जुड़ जाएँगे तो जो लोग जुड़ेंगे वो अपने आप जो उन्हें करना होगा वो कर लेंगे, तो उसको यकीन नहीं होता। उसको यकीन नहीं इसलिए नहीं होता, सारे लोग तो ऐसा कर रहे हैं, ये कैसे हो जाएगा। अरे भाई पहले ऐसा हुआ है, पहले लोग सारे सारे जुड़े हैं, उद्देश्य बाद में आए हैं, जिसका जो उद्देश्य था वो पूरा हो गया। परिवार के अंदर जितने लोग होते हैं सबका एक उद्देश्य नहीं होता, सब जुड़े रहते हैं। जो महिला है या तो वो नौकरी कर रही है आजकल, या खाना खाती हैं, उनका उद्देश्य है खाना बनाती हैं। जो पुरुष हैं नौकरी करते हैं, कोई काम करते हैं, घर में आते हैं, और जो ताकत के काम होते हैं उनको करते हैं, जो बल वाले हैं। जो बच्चे हैं वो पढ़ाई का काम करते हैं, पढ़ाई के साथ साथ वो घर का भी काम काम करते हैं, बाहर का भी करते हैं। जो लड़कियाँ हैं वो अपने माँ की हाथ बटाती हैं, सेवा करती हैं, अपना काम भी करती हैं। छोटे बच्चों को संभालते हैं, बड़ों को संभालते हैं, घर में दादा दादी होते हैं उनका भी ध्यान रखते हैं।
सबके अलग अलग काम है, मगर इकट्ठे होके तो अलग अलग काम है। सारे अलग अलग हो जाएंगे तो कैसे करेंगे? पापा जी नौकरी चले गए तो घर पर रोटी नाम ना मिले, मम्मी जी घर से चल, चली गई तो पापा जी ऐसे रह गए, बाबा की देखभाल कौन करेगा? घर पे बाबा रहेंगे तो घर की चौकीदारी होती रहेगी, अम्मा छोटी रहेंगी तो छोटे बच्चों खिलाती रहेंगी, अम्मा नहीं होंगी तो छोटे बच्चों को कौन खिलाएगा? तो ये सबके काम बटे हुए हैं, इसलिए सारे इकट्ठे हैं तो सारे काम हो जाते हैं, और अगर सारे इकट्ठे नहीं है तो करते रहे अलग अलग काम। अब तक हमारी हार का कारण यही है कि हर आदमी ने अलग अलग काम पकड़ा और हर व्यक्ति ने पैसे मांगे। मैं धर्म का काम कर रहा हूं, मुझको पैसे दे दो, मुझे ये बनवाना है, वो बनवाना है, वो बनवाना है। मैं कबीर भवन, Ambedkar भवन बनवा रहा हूँ, रविदास भवन बनवा रहा हूँ, मेरे को पैसे दे दो। उसके बाद में जो सामाजिक लोग हैं वो कहते हैं हमें जन्मदिन मनाना है, हमें मरण दिन मनाना है, हमको पैसे दे दो। उसके बाद में जो लोग आर्थिक काम करते हैं वो कहते हैं हमको बैंक बनाने हैं, हमको पासबुक खोलनी है, हमको पैसे दे दो। उसके बाद में जो राजनीतिक लोग हैं वो कहते हैं अरबों खरबों का खर्चा है, आजकल तो बहुत है भाई, हेलीकॉप्टर में उड़ना पड़ता है, लोगों को कैश देना पड़ता है, लोगों को शराब पिलानी पड़ती है, इतने सारे वाहन लगते हैं, फलाना बाद ढलाने बाद इतने सारे बूथ हैं, बड़ा मोटा खर्चा है, भाई पैसे दे दो हमको। तो ये जितने भी लोग हैं जो सरकारी कर्मचारी हैं वो भी पैसे लेते हैं, वो देते भी हैं लेते भी हैं। तो ये जितने भी लोग हैं सभी तो लोगों को इकट्ठा करते हैं और सभी पैसे मांगते हैं। अगर ये सारा पैसा एक जगह इकट्ठा हो और ये सारे लोग एक जगह इकट्ठे हों तो पैसे बहुत कम लगे, क्योंकि बीस जगह अलग अलग इकट्ठा करोगे, खर्च सब अलग अलग करते हो, सभी टेंट लगवाते हो, सभी पंडाल लगवाते हो, अगर एक जगह इकट्ठा करोगे तो एक ही पंडाल में सारे आ जाएंगे, तो उन्नीस जगह के पैसे बच गए। सारे बुद्ध विहार इकट्ठे हो जाएंगे तो बुद्ध विहार सबने में समिति करके पूरा एक सिस्टम बन जाएगा, तो जो बुद्ध विहार बनवाना होगा वो सारे बुद्ध विहारों से पैसे ले लेगा। और जब सारे भवन इकट्ठे हो जाएंगे, Ambedkar भवन, कबीर भवन, बुद्ध भवन, ये भवन, वो भवन, तो फिर सबका एक सिस्टम बन जाएगा, फिर तो ये बहुत तेजी से बनेंगे, लोग आना जाना भी शुरू कर देंगे। ये सारी चीजें अगर एक साथ हो जाती हैं तो इसका फायदा है। सारे लोग दुनिया में ऐसे ही करते हैं, सारी दुनिया में लोगों के संघ हैं। जो लोग चुनाव जीतते हैं उनका संघ है, जो लोग पैसों के बड़े बड़े बैंक चलाते हैं उनका संघ है, जो लोग बड़े बड़े यूनिवर्सिटी स्कूल खोलते हैं उनका संघ है, जो लोग बड़े बड़े धार्मिक स्थल चलाते हैं बनाते हैं उनका संघ है, जो लोग चैरिटी करते हैं उनका संघ है, और जो लोग सारे के सारे सरकारी कर्मचारी को चलाते हैं उनका संघ है। तो जीतता वही है जिसका संघ है, और जिसका संघ नहीं है वो दुनिया में जीत नहीं सकता, वो हमेशा हारेगा। कभी कभार कोई चांस लग गया, उसको खुशी मिल गई कि मैंने ऐसा किया वैसा, कभी कभार हो जाए तो हो जाए, पर जीत संघ वाले लोगों की जीत परमानेंट होती है, उनको डर नहीं होता, क्योंकि उनके पास में लोगों का समूह पहले से ही इकट्ठा है। बस इसी का खेल है कि जिसके लोग पहले से तैयार हैं और इकट्ठे हैं, तो जो चाहे वो कर सकता है, जो चाहे वो कर सकता है, क्योंकि करते तो लोग ही हैं, कोई भेड़ बकरी तो करती नहीं, कोई गाय तो करती नहीं, कोई भैंस तो करती नहीं, कोई ऊंट तो करता नहीं, करते लोग ही हैं और सारे काम लोग करते हैं। और सबके एक्सपर्ट अगर आपके साथ एक साथ इकट्ठे हो जाएंगे तो फिर जितना भी काम है वो काम बहुत आसानी से हो जाता है। यही संघ है। इसलिए बार बार कहते हैं जिंदा रहना है तो इकट्ठा होना पड़ेगा, बच्चों को बचाना है तो इकट्ठा होना पड़ेगा और संविधान की शरण में जाना पड़ेगा, क्योंकि अधिकार सारे संविधान के तहत में हैं। अगर आप संविधान को छोड़ के कहीं और चले जाओगे और संवैधानिक बात नहीं मानोगे, क्योंकि संविधान कहता है वी द पीपल होके आओ, इकट्ठे होके आओ। अगर इकट्ठे होके आ जाते हैं फिर कोई डर नहीं, फिर दुनिया के सारे काम हो सकते हैं, दुनिया के सारे काम। और इकट्ठे होके अगर नहीं आते हैं तो जैसे ashok के समय हम राजा थे, ashok के समय हम सेनापति थे, ashok के समय हम सब कुछ थे, और ashok के समय हम एक एक चीज के जानकार थे, और जब हमारा संघ चला गया तो सब चला गया। कोई लोग कह सकते हैं अगर हम पूरे देश में सबको पढ़ा दें और सब लोग पढ़ जाएं तो हमारा कल्याण हो जाएगा। भाई जितने पढ़े हैं वो भी परेशान हैं। पढ़ना बहुत अच्छी बात है, सबको पढ़ना चाहिए, मगर जो पढ़ने के पीछे रोजगार ढूंढते हैं वो रोजगार बंद हो चुके हैं। यानी जितने पढ़े लिखे लोग हैं उनके लिए रोजगार नहीं है। डिपार्टमेंट सारे बिक चुके हैं, लेटरल और प्राइवेट एंट्री आ चुकी है। आपको प्राइवेट सेक्टर में कोई पूछेगा नहीं cast की वजह से। खेती खलियान हमारे पास है नहीं, बिजनेस हम करते नहीं, बिजनेस हमारे पास है नहीं, बिजनेस हम सारा, हमारा सारा के समय जा चुका है। विदेश हम कितने लोग जा पाएंगे, थोड़े बहुत जा पाएंगे, वो भी लेबर जा पाएंगे, इतना पैसा भी किसी के पास होता नहीं। व्यापार हमारा सारा जा चुका है, हम करेंगे क्या, हम तो खत्म हो जाएंगे। मगर संविधान हमको बचा सकता है अगर हम इकट्ठे हो जाएं। इसलिए बार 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 कहा जाता है संघे सत्ती। ये जो सत्ता है, सत्ती है, सत्य है, ये संघ में है। भारत में जितने भी लोग आज के समय पावर में हैं वो इकट्ठे होते हैं और वो लोगों को इकट्ठा करते हैं, किसी भी तरीके से करें और अपना बहुमत लेके आते हैं, चाहे कैसे भी लाएं, उनके संग हैं, इसलिए वो शक्ति में रहते हैं, इसलिए वो सत्ता में रहते हैं। और जो शक्ति में रहता है, जिसके पास ताकत होती है, वो किसके लिए खर्च करेगा? वो तो उन्हीं के लिए खर्च करेगा जिन लोगों ने उसको मदद की है, जिन लोगों ने उसको वहां तक पहुंचाया है, जिन लोगों ने उसको सपोर्ट किया है, उन्हीं को तो देगा। आप अगर अपना संघ बना लेंगे तो वो, वो शक्ति आपको मिलेगी। आपको अगर वो शक्ति चाहिए, आपको अगर बजट में अपना हिस्सा चाहिए, आपको अगर देश में नौकरी चाहिए, आपको अगर देश में पानी, हवा, जमीन जायदाद चाहिए, जो आपका हक है, हर नागरिक का उस देश में हक होता है, तो ये मिलेगा तभी जब आप इकट्ठे हो जाएंगे। कोई शॉर्टकट नहीं है। दुनिया का कोई विद्वान अगर ये कहता हो कि पढ़ के सारी चीज, चीजें मिल जाएंगी तो बहुत पढ़े लिखे हैं। कोई ये कह सकता हो कि शरीर बहुत लंबा चौड़ा बनाने से हमें चीजें मिल जाएंगी तो हमारे साथ बहुत लंबे छोटे चौड़े लोग हैं। कोई कहता हो कि मूछें बड़ी बड़ी रखने से और दाढ़ी बड़ी बड़ी रखने से कुछ मिल जाएगा, तो ऐसे दाढ़ी मूछ, मूछ वाले बहुत घूम रहे हैं। और देखो जो मुस्लिम लोग हैं उनकी तो दाढ़ी मूछ कितनी बड़ी बड़ी होती है, उनकी तो कल्चर में है। जो सिख हैं उनकी दाढ़ी कल्चर में है, मगर सिखों का संघ है इसलिए वो जीतते हैं, और मुस्लिमों का संघ है इसलिए जीतते हैं। मगर हमारा तो संघ ही नहीं है। मूछ रखो या दाढ़ी रखो उससे क्या फर्क पड़ता है? फर्क इससे पड़ता है कि हम इकट्ठे कितने हैं। अगर हम इकट्ठे हो जाएंगे तो मूछ रखें या ना, ना रखें, हम जीतेंगे जरूर। और अगर हम इकट्ठे नहीं होते हैं तो चाहे पांच मीटर की मूछ और बीस मीटर की दाढ़ी रख लें भाई, मिलेगा कुछ नहीं, बच्चे भीख ही मांगेंगे, इसमें कोई शक नहीं। और आगे आने वाला समय बहुत कठिन है, इसलिए जिद्द हमारी जुड़ने की है और जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी जुड़ जाइए। और जिनको जुड़ना है वो यहाँ नाम बताइए, व्हाट्सएप में आइए, चैट में आइए, क्योंकि जुड़ने का प्रोसेस बहुत आसान है। आपको सिर्फ बोलना है कि मैं समण संघ में जुड़ना चाहता हूँ और यहाँ जितने भी समण संघी हैं वो आपको जोड़ लेंगे। जिद्द जुड़ने की है, जुड़ के मानेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
साधु साधु साधु।